हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने प्यारे से YouTube channel Mohit Pandey classes पर। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इन दिनों हम लोग मैथ में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को कर रहे हैं, जिसका नाम है Algebra, हिंदी में बोलते हैं इसको बीजगणित। फ्रेंड्स, जो स्टूडेंट क्लास टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ में हैं या किसी अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी शुरू किए हैं, ठीक है, और उनको बीजगणित से संबंधित कुछ दिक्कतें आ रही हैं उनके सामने, क्योंकि अब आपको ये जो कॉन्सेप्ट है ये बचपन का है, क्लास सिक्स सेवन एट का, ये सब बातें अब आपको नहीं बताई जा सकती हैं, ठीक है। तो काफ़ी स्टूडेंट्स को मैंने प्रॉब्लम देखी, तो मैंने सोचा कि इस पर दो तीन वीडियो बनाकर बच्चों की हेल्प करनी चाहिए, ठीक है। तो हमने जो चर राशि होती है, मेन खेल बीजगणित में क्या होता है, चर का ही होता है, वेरिएबल का, ठीक है। चर और अचर के बारे में मैंने इसके पहले वाले वीडियो में आपको बहुत अच्छे से समझाया था। चर क्या होती हैं, जैसे इंग्लिश अल्फ़ाबेट जो होते हैं आपके इंग्लिश के अक्षर आपको जैसे दिखेंगे, ज़्यादातर फेमस कौन है, यक्स वाई बहुत फेमस है, ये सब, ठीक है। ये आपकी चर राशियाँ होती है, मतलब ए से लेकर के जेड तक जितनी भी, इनको आप चर राशि कह सकते हो, इनका मान बदलता रहता है, ठीक। तो इनका गुणा, जोड़, घटाव, भाग कैसे होता है, पूरी जानकारी आपको इस सीरीज में मिलेगी। तो इसमें अभी तक हम लोगों ने चर राशियों का जोड़ और घटाना सीखा है, ठीक है। दो वीडियो अपलोड हो चुके हैं चैनल पर, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उन वीडियो को लिंक भी मिल जाएंगे। और आज हम लोग सीखने वाले हैं चर राशियों का गुणा और भाग, ठीक है। तो भैया शुरू करते हैं हम लोग चर राशियों के गुणा और भाग की कहानी, ठीक है। तो मैंने इसके पहले वाले वीडियो में बताया था और आज फिर बता दे रहा हूँ, कुछ बच्चे नए होंगे उनको समस्या ना हो। जैसे आपका ये चर लिखा हुआ है क्या, यक्स, ये इंग्लिश में बोलते हैं इसको वेरिएबल, ठीक है। और ये आप देखिए क्या लिखा है, यक्स, ठीक है। और ये क्या लिखा है, ये लिखा है टू एक्स, ये लिखा है थ्री एक्स, ठीक है। तो ये यक्स के साथ यहाँ कुछ नहीं लिखा है, यहाँ पे यक्स के साथ टू, यहाँ पर थ्री, ठीक। तो जो यक्स के साथ में ये लिखा हुआ है आपका अंक, इसको आप बोलेंगे गुणांक, इंग्लिश में कहते हैं इसको कॉफिशिएंट, ठीक। यहाँ पर एक्स का गुणांक तीन कहेंगे, मैं बार बार अभी बोलूंगा, यहाँ पर एक्स का गुणांक कितना है तीन, एक्स का गुणांक कितना है दो, ठीक है। इंग्लिश में कॉफिशिएंट, हिंदी में गुणांक कहते हैं। यहाँ पर, यहाँ पर गुणांक बताओ, तो यहाँ पर कुछ नहीं है गुणांक, कुछ भी नहीं लिखा है, और जहाँ कुछ नहीं वहाँ भैया प्यारे वन रहता है, ठीक। तो अगर केवल सिंगल कोई वेरिएबल लिखा है, जैसे यक्स वाई या जेड या सी मान लो, पी मान लो, इसका गुणांक पूछा जाए तो इसके साथ में कोई भी अंक नहीं लिखा है ना, लेकिन तो आप बोलोगे इसका गुणांक वन है।
क्लियर है कॉन्सेप्ट? अब अब देखो घात क्या होती है। जैसे आप लोगों ने ये एक्स स्क्वायर या एक्स क्यूब, एक्स की पावर फाइव कुछ इस तरीके का देखा होगा। तो यक्स के ऊपर जो ये लिखा है ना, इसी को कहते हैं घात, इंग्लिश में कहते हैं पावर। ठीक, तो ये लिखा है यक्स स्क्वायर मतलब यक्स की घात दो, यक्स की घात तीन, यक्स की घात पाँच, ठीक, इंग्लिश में यक्स की पावर टू, यक्स की पावर थ्री, यक्स की पावर फाइव, ठीक है। और अगर केवल आपका ये वाला देख लो, अब यहाँ पर पूछा जाए कि यक्स की घात कितनी है, तो यहाँ पर यक्स की घात कुछ नहीं लिखी है। तो जब घात भी कुछ ना दिखाई दे आपको तो वन होती है। कितनी? वन। यहाँ पर y की घात कितनी, आप बोलोगे वन। Z की घात कितनी? वन। C की घात कितनी? वन। P की घात कितनी? वन। ना तो कभी गुणांक आपको एक लिखा दिखेगा चर का, और ना तो चर की घात एक लिखी दिखेगी आपको, ठीक है। ये आपको मान लेना रहता है कि हाँ लिखा है, छिपा रहता है प्यारे, वो दिखाई नहीं देता है, ठीक। तो अगर यहाँ पर आपसे कोई पूछे कि यक्स का गुणांक कितना है तो क्या बताओगे? यक्स का गुणांक वन है, ठीक। लिखना चाहो तो लिख भी दो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लिखा नहीं जाता प्यारे। और अगर घात पूछी जाए इसकी तो कितनी बताओगे? घात वन है। अब कहोगे दिखाई नहीं दे रहा है, लिखा लिखा है प्यारे, वो आपको नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक। अगर ये पूछा जाए कि यहाँ पर x का गुणांक बताओ तो x का गुणांक यहाँ दो है, x की घात पूछे आपसे तो x की घात यहाँ पर दो है, ठीक। अगर ये लिखा है फाइव एक्स की पावर फाइव, यहाँ पर x की आपसे पूछे गुणांक तो पाँच, और x की घात पूछे तो x की घात क्या है? पाँच। क्लियर है कॉन्सेप्ट? अगर इतनी बात समझ में आ गई तो अब आगे वीडियो में बहुत ही मजा आने वाला है आपको। अब हम शुरू करते हैं चर राशियों का गुणा करना, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन लेते हैं, तभी आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा प्यारे। जैसे लिखा हुआ है आपका यहाँ पे x इंटू यक्स, यक्स का गुणा हमें करना है यक्स में। मान लो आपको ये गुणा बचपन में आपने किया था, टू का फाइव में, फाइव टू जा टेन, ठीक, वही गुणा ये भी है, ठीक है। इसको ऐसे भी लिख सकते हो यक्स का यक्स में इंटू, ठीक है। तो वही चीज हम कर रहे हैं। चलो, तो यहाँ पर एक छोटी सी लाइन आपको ध्यान रखनी है कि चर राशियों का जब गुणा करते हैं हम, तब चर राशियों की घात आपस में जुड़ जाती हैं, ठीक। तो यहाँ पर देखो, और पहले गुणा करते हैं हम चर का जो गुणांक होता है, कॉफिशिएंट होता है उसका, उसके बाद में चर की जो घात होती है उसको जोड़ देते हैं, ओके। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, यक्स का गुणांक कितना है? वन, ठीक, और यहाँ पर x का गुणांक कितना है? वन। तो पहले वन इंटू वन करेंगे तो वन इंटू वन वन होता है, तो यहाँ लिख दो वन, और फिर यहाँ पर x, अब यक्स की घात जुड़ जाएगी प्यारे, ठीक। तो यहाँ पर यक्स की घात कितनी है, एक, नहीं दिखाई दे रहा, घात कुछ ना दिखाई दे तो वन होती है। यहाँ पर x की घात कितनी, एक, तो एक और एक दो, तो यक्स लिख लेंगे एज it is और यक्स की घात दो लिख देंगे, ठीक। अब यहाँ पर वन लिखो या ना लिखो कोई ज़रूरी नहीं है, तो x into x x square हो गया प्यारे। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर आपको कुछ इस तरीके का मिल जाए two x into five x, अब बताओ तो पहले मैंने क्या बताया, पहले जो चर हैं उनके गुणांक का आपस में गुणा करिए। तो चर क्या है आपका, यक्स है, और यक्स का यहाँ पे गुणांक पाँच दिख रहा है, यहाँ पे यक्स का गुणांक दो दिख रहा है। तो पहले दो का गुणा करिए पाँच में, तो दो पंचे दस होगा, टू फाइव जा टेन होता है प्यारे। अब, अब चर राशि हमारी क्या है यहाँ पे, यक्स, तो गुणा में चर राशियों की घात आपस में जुड़ जाती हैं। तो यहाँ पर चर की घात कितनी है, एक, यहाँ पर चर की घात कितनी है, एक, तो एक और एक दो हो जाएगा प्यारे। तो यहाँ यक्स लिखिए और यक्स की पावर में दो लिख दीजिए, क्लियर है। टेन एक्स स्क्वायर इसको पढ़ेंगे, ठीक। एक्स की पावर टू को स्क्वायर कहते हैं और एक्स की पावर थ्री को क्यूब बोला जाता है। एक नेक्स्ट क्वेश्चन और ले ले रहे हैं, मान लो ऐसे लिखा है five x cube into six x की पावर फाइव। अब इसको बताइए क्या होगा। तो सर अब देखो पहले क्या करेंगे, पहले हम जो चर हैं उनका जो गुणांक है उसका गुणा करेंगे। तो छः का गुणा पाँच में करिए या पाँच का छः में करिए, बात वही है। तो तीस आएगा, फाइव सिक्स जा थर्टी होता है। अब यहाँ पर आपका वेरिएबल मतलब चर क्या है, यक्स। अब इनकी घात क्या होंगी, आपस में ऐड हो जाएंगी। तो थ्री और फाइव ऐड हो जाएगा, तो थ्री और फाइव एट, तो थर्टी एक्स की पावर एट हो जाएगा प्यारे, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर आपको इस तरीके का मिल जाए कि five x square into two x cube into five y, तब क्या होगा। अब देखो, अब यहाँ पर आपको दो चर दिख रहे हैं, ठीक, एक तो यक्स और एक वाई, तो इन दोनों का आपस में गुणा होगा, ठीक है। और गुणांक जो है, गुणांक तो सबका आपस में गुणा होगा, वाई का भी गुणांक इसके साथ गुणा होगा, लेकिन जो घात है चर की वो केवल यक्स यक्स की ही जुड़ेगी, समान चर की घातें जुड़ती हैं, वाई से इसका कोई लेना देना नहीं। तो देखो अब इसमें क्या होगा, ध्यान से देखिएगा, लिखा है फाइव, फाइव का टू में मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव टू जा टेन, टेन का फाइव में मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन फाइव जा फिफ्टी, तो ये फिफ्टी, और यक्स, यक्स की पावर यहाँ टू है, यहाँ पर थ्री, तो टू और थ्री ऐड हो जाएगा तो फाइव हो जाएगा, एक्स की पावर फाइव, और वाई अकेला है तो ये ऐसे हो जाएगा फिफ्टी एक्स की पावर फाइव वाई, ठीक। एक और क्वेश्चन ले लूँ, इसमें अभी आपको कुछ दिक्कत होगी ज़रूर। लिखा है अगर आपकी three X cube into two X की power two into two y square into five y, इसका बताइए। तो देखो जो आपके यहाँ पर चर हैं कितने हैं, दो, एक तो यक्स है एक वाई है, ठीक है। इसमें इंग्लिश अक्षर जो है आपके ऐसे जेड तक, उसमें से कितने आपके दिख रहे हैं अल्फ़ाबेट, एक तो यक्स और एक वाई, तो इसमें दो चर हैं, दो वेरिएबल हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो वेरिएबल हैं सेम वेरिएबल, उनकी पावर तो ऐड होगी, ठीक है। तो यहाँ यक्स यक्स की पावर ऐड होगी, वाई वाई की ऐड होगी, लेकिन जो गुणांक है उनके कॉफिशियंट हैं उन सब का आपस में गुणा होगा। तो थ्री टू जा सिक्स और सिक्स टू जा ट्वेल्व और ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, तो ये सिक्सटी लिख दीजिए। उसके बाद में अब देखिए जो ये आपका एक्स क्यूब है और ये एक्स स्क्वायर, इन दोनों की पावर ऐड होगी, ठीक। तो ये आपका x लिखिए और x की पावर थ्री और एक्स स्क्वायर, तो थ्री और टू ऐड हो जाएगा, तो ये फाइव हो जाएगा। अब y देखिए यहाँ पर, यहाँ पर y स्क्वायर है, यहाँ y की पावर कितनी है, वन, कुछ नहीं दिख रहा है, और जहाँ पावर कुछ नहीं वहाँ वन होती है प्यारे। तो आप y लिखिए एज इट इज, और y की पावर कितनी हो जाएगी, टू और वन, थ्री हो जाएगी प्यारे, ठीक। तो ये सिक्सटी एक्स की पावर फाइव वाई क्यूब हो जाएगा, ठीक। एक क्वेश्चन और ले लो, फाइव एक्स की power six into x square into five y into three y की पावर सिक्स, बताओ इसका। तो देखो इसमें भी दो चर हैं, एक तो यक्स और एक वाई। तो पहले तो जितने भी आपको इसमें दिख रहे हैं अंक उनका आपस में गुणा करिए, मतलब जो चर हैं उनके सभी गुणांकों को आपस में गुणा कर डालिए, पहला काम यही है। तो यहाँ पर इसका यक्स का गुणांक कितना दिख रहा है, कुछ नहीं, और जहाँ कुछ नहीं वहाँ वन होता है प्यारे, ठीक। तो फाइव वन जा फाइव, ठीक, और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव थ्री जा सेवेंटी फाइव। तो यहाँ पर आप लिखिए सेवेंटी फाइव, और देखिए यक्स है, दो चर हैं इन क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में यक्स और वाई दो चर हैं, तो यक्स लिख लो और वाई लिख लो, ठीक है। अब देखो यक्स की पावर इन दोनों में यक्स की पावर ऐड होगी, समान चर की घातें जुड़ती हैं। अब यक्स और वाई की घात नहीं जोड़ेगी कि यहाँ यक्स की पावर सिक्स और यहाँ वाई की पावर वन, तो यक्स की पावर यहाँ सिक्स और वन सेवन लिख दो, ऐसे थोड़ी होगा। समान चर यक्स यक्स इन दोनों की पावर ऐड होंगी, तो सिक्स और टू एट, तो यक्स की पावर यहाँ एट लिखेंगे। और वाई में देखिए यहाँ वाई की पावर कितनी दिख रही है, वाई की पावर कुछ नहीं दिख रही है, और जहाँ वाई की पावर कुछ नहीं वहाँ वन होती है, तो y की पावर यहाँ वन है, यहाँ y की पावर सिक्स है, तो सिक्स और वन सेवन हो जाएगा। तो यहाँ पर ये y की पावर सेवन लिखेंगे प्यारे। तो बताइए अब गुणा में कोई दिक्कत है आपको? मुझे नहीं लगता कि कुछ दिक्कत होगी आपको अब, ठीक है।
अब बात कर लेते हैं चर राशियों की भाग की, ठीक है। इनका भाग कैसे होता है, जैसे गुणा में घातें जुड़ जाती हैं वैसे भाग में घातें घट जाती हैं। जैसे आप लोग ये भाग करना सीखे थे फाइव थर्टी, फाइव सिक्स जा थर्टी, ठीक है। इसी तरीके की भाग अब हमें चर राशियों की करनी है। ऐसे रहेगा आपका यक्स की भाग करिए एक्स क्यूब में, तो अब यक्स का टेबल थोड़ी आपको याद है, ठीक है। अब फाइव का तो टेबल याद है, यक्स की टेबल क्या याद है आपको भैया, ना हम ही के याद है ना आप ही को। तो इसका कुछ अलग कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है। चलिए डायरेक्ट इस तरीके की भाग भी आपको बता सकता हूँ, लेकिन उसका कोई ज़रूरत नहीं है। अगर सीखना होगा तो कमेंट कर देना भैया, कमेंट कर देना, हम बता देंगे आपको कमेंट करने। चलिए, कितना सुंदर तुझे रब ने बनाया है। देखो अब चर राशियों की अगर भाग के बारे में कहा जाए आपसे, जैसे लिखा हुआ है x की पावर फाइव, इसमें भाग दीजिए एक्स स्क्वायर से, ये भाग ही है। देखो तीन तरीका होता है प्यारी भाग लिखने का, चाहे आप ऐसे लिखो कि फाइव का भाग दो थर्टी में, या इसी को इस फॉर्म में लिख सकते हो क्या कि थर्टी अपॉन फाइव, या इसी को आप ये लिख सकते हो फाइव इंटू रेशियो थर्टी। इन तीनों का मतलब एक ही होता है, ठीक है। तो चाहे इस रूप में लिखो, चाहे इस रूप में, चाहे इस रूप में, क्लियर है। तो यहाँ पर हम भिन्न के रूप में ही लिखेंगे। तो भाग में चर राशियों की घात आपस में घट जाती हैं, बस यही एक लाइन आपको ध्यान रखना है, घातें घट जाएंगी, ठीक। तो यहाँ पर देखो क्या होगा, यक्स है चर आपका तो यक्स, और यहाँ पाँच है तो पाँच, और पाँच में कितना घटेगा, दो, ये दो घट गया, तो x की पावर कितना आया, पाँच में से दो घटेगा तीन, x की पावर तीन, ठीक। और एक पॉइंट और ध्यान रखना, उसको एक लाइन अपने माइंड में होल्ड रखना कि जो चर होती हैं, ठीक है, या चर हो या अचर हो, अगर आपके भिन्न के रूप में लिखी हुई हैं, और अगर नीचे नीचे वाला क्या होता है, नीचे वाले को हर बोलते हैं, ऊपर वाले को अंश, नीचे वाले को इंग्लिश में बोलते हैं डिनोमिनेटर, हिंदी में हर, ऊपर वाले को हिंदी में अंश, इंग्लिश में न्यूमरेटर, ठीक है। तो अगर हर को ऊपर ले जाएं, मतलब नीचे वाली जो आपका डिनोमिनेटर है उसको अगर न्यूमरेटर में ले जाएं, तो उसकी पावर जो है वो अगर प्लस की है तो माइनस हो जाएगी, अगर माइनस है तो प्लस हो जाएगी। अगर वही काम न्यूमरेटर के साथ करें, न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर में लाएं, मतलब अंश को हर में लाएं, तो उसकी घात भी बदल जाएगी, मतलब अगर प्लस की है तो माइनस हो जाएगी, माइनस तो प्लस हो जाएगी, ठीक। काम वही है, चाहे ऐसे समझो कि भाग में चर राशियों की घातें घट जाती हैं, या जैसे यहाँ पर अब ये x की पावर फाइव था, x की पावर फाइव लिखा, अब जब x स्क्वायर ऊपर जाएगा तो इसकी पावर देखिए प्लस की थी माइनस हो जाएगी, तो यहाँ पर ये हो गया। जैसे मैंने आपको क्या समझाया, अभी गुणा के ही कॉन्सेप्ट से इसको सीख लो, दूसरे तरीके से लिखा है x की power five upon x square, अब x की पावर फाइव, ठीक, और मैंने क्या कहा कि जब नीचे से कोई चीज़ ऊपर जाती है तो उसकी घात अगर प्लस में है तो माइनस में हो जाएगी, माइनस में है तो प्लस, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस। तो यहाँ x की पावर प्लस में है, ठीक, और जब ये ऊपर जाएगी तो इंटू एक्स की पावर माइनस हो जाएगा, माइनस टू, ठीक। अब ये क्या बन गया, अब तो ये आपका गुणा बन गया, अभी अभी जो आपने सीखा है। गुणा में क्या होता है, घातें जुड़ जाती हैं, तो इनको जोड़ देंगे, यक्स, यक्स की पावर फाइव प्लस यहाँ पर यक्स की पावर माइनस टू है, माइनस टू, तो x की पावर फाइव और ये प्लस और माइनस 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 टू, तो x की पावर फाइव में से टू माइनस होगा, थ्री बचेगा, थ्री ही तो आया। तो आपको कुछ रटना नहीं है प्यारी, कॉन्सेप्ट आपको सीख देखना है, कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, ठीक। तो अब चलिए देखिए, अब अगर एक क्वेश्चन और लें, लिखा हुआ है five x cube upon two x square, ये क्या होगा, या टू हटा दो तो फाइव एक्स, एक्स की पावर थ्री है, ठीक, और ये नीचे क्या है, एक्स स्क्वायर, मतलब ये अपॉन में टू है, तो इस थ्री में टू कर दो माइनस, तो फाइव एक्स थ्री में टू माइनस होगा तो बचेगा वन, और वन लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसको आप बोल सकते हो केवल फाइव एक्स, ठीक है। अब देखो लिखा हुआ है अगर एट एक्स की power six upon four, four x की पावर टू, तो फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, इसको तो डायरेक्ट काट दो, और उसके बाद में ऊपर बचा टू और यक्स की पावर सिक्स और यहाँ बचा है वन, वन का कोई मतलब ही नहीं, हटाओ यहाँ, यक्स स्क्वायर, तो x की पावर टू है, यहाँ माइनस टू हो जाएगा, ठीक। अब टू एक्स की पावर सिक्स में से टू माइनस होगा, बचेगा फोर, यही है आपका आंसर। अब देखो एक क्वेश्चन और ले लो, लिखा हुआ है टेन अपॉन फाइव एक्स की पावर सिक्स अपॉन में एक्स क्यूब, तो फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, ऊपर बचा टू एक्स की पावर सिक्स, अपॉन में बचा है ये वन, तो वन का मतलब हटाओ, एक्स क्यूब, तो ये एक्स क्यूब, अब ये जो थ्री है यहाँ सिक्स में से थ्री माइनस कर दो तो टू एक्स की पावर थ्री बचेगा, यही है आंसर। और ले लो क्वेश्चन, जितना क्वेश्चन करोगे, जितने क्वेश्चन करोगे भैया उतना ही आपके लिए फ़ायदा है, क्योंकि मैथ भैया प्रैक्टिस मांगती है, प्रैक्टिस। लिखा हुआ है हंड्रेड अपॉन में फिफ्टी यक्स की पावर टेन अपॉन एक्स की पावर फाइव, ठीक। तो ये क्या होगा, फिफ्टी वन जा फिफ्टी, फिफ्टी टू जा हंड्रेड, तो ये टू और ऊपर क्या बचा है, एक्स की पावर टेन, अपॉन में बचा है ये तो वन, इसका काम खत्म, एक्स की पावर फाइव, ठीक। तो ये जो एक्स की पावर फाइव है ये पावर वो इस टेन में से माइनस हो जाएगी, तो टेन में से कितना माइनस होगा, फाइव माइनस होगा, तो ये बचेगा आपका टू एक्स की पावर फाइव, ये है आंसर, ठीक। तो ये आपका गुणा, ये भाग, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर है। अगर लेना चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो, मैं साइड हो गया, ले लिया। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो आप लोग को कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, और अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए तो प्लीज़ हमारे चैनल Mohit Pandey Classes को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको मैथ के बहुत ही बढ़िया बढ़िया वीडियो मिलते हैं। और अगर आप क्लास टेंथ में हैं तो आपको यहाँ पर क्लास टेंथ की मैथ एकदम जीरो लेवल से पढ़ाई जा रही है, एकदम बहुत ही आसान भाषा में। आपको इस तरीके की मैथ पूरे यूट्यूब पर नहीं देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर बेसिक एकदम अंदर घुस के पढ़ाया जाता है, ये सोचकर नहीं पढ़ाया जाता कि ये चीज़ तो बच्चे पढ़ चुके हैं लास्ट ईयर में, ठीक है। और हमने वादा किया आपसे जी क्लास टेंथ वाले स्टूडेंट से कि आपको बोर्ड एग्जाम 2023 में 90 प्लस दिलाऊंगा मैथ में। अगर जितना मैं करवा रहा हूं आप मानते रहे हमारी बात, वीडियो रोज़ देखते रहे तो ठीक है, क्योंकि ऐसे ही नहीं आ जाएंगे 90 प्लस, ठीक, उसके लिए तो मेहनत करनी पड़ेगी। तो हम मेहनत कर रहे हैं, हमारे साथ आप भी करिए, 90 प्लस का सपना ज़रूर पूरा होगा। ओके, तो हम लोग मिलेंगे एक नए प्यारे से वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू।